तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wwe fans network. तो भाई tribal chief Roman Reigns probably आने वाले कुछ महीने के अंदर ही आपको wwe लीव करते हुए देखने को मिलेंगे and most probably the myth Bill Goldberg आने वाले टाइम के अंदर आपको wwe के अंदर अपनी वापसी करते हुए दिखने वाले हैं। साथ में वीडियो के अंदर और भी कुछ स्टोरीज है, तो वीडियो को देखना आप लोग बिल्कुल एंड तक, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे। वीडियो मसाला है भाई, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस हम लोग बातों को शुरू कर लेंगे करंट wwe बैक स्टेज सिचुएशन को डिस्कस करते हुए। wwe बिक चुकी है सऊदी अरेबिया से, बस शेयर होल्डर्स को बताना बाकी है कि भाई हम लोग बेच चुके हैं, मतलब जो भी फॉर्मेलिटीज़ ये लोग पूरी करेंगे, जो ऐसे डील है वो डन हो चुकी है, बस पेपर पे चीज़ें बाकी हैं। ऐसे में गाइस करंटली wwe के अंदर बैक स्टेज क्या सीन है, कैसा जो है माहौल बना हुआ है, इसको लेकर अपडेट निकल के सामने आई है। पर फाइटफुल फाइटफुल की रिपोर्ट का कहना है कि जो सिचुएशन है फिलहाल बैक स्टेज वो काफ़ी हेक्टिक है। जो सुपरस्टार्स है, जो एम्प्लॉयज़ हैं, उनको मालूम नहीं कि उनका फ्यूचर क्या होने वाला है। लाइक काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि भाई कुछ चेंज नहीं होगा, ये नहीं होगा, लेकिन फिर भी चीज़ें जो हैं टेंशन वाली है, इसीलिए सुपरस्टार्स एंड एम्प्लॉयज़ खुद भी टेंस हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि इनका फ्यूचर क्या होगा। तो जो बैक स्टेज है वो काफ़ी एनवायरनमेंट जो है वो हेक्टिक है करेंटली। ऐसे में कई सारे wwe Superstars काम करने को तैयार हैं आगे भी, लेकिन कोई एक सुपरस्टार है जो कि काम करने को तैयार नहीं है। उसका कहना है कि भाई ये डील होगी, मैं काम नहीं करूँगा, ऐसा उसका कहना है। अब ये कौन सा सुपरस्टार है, कौन हो सकता है, इसको लेके कोई अपडेट नहीं है, कुछ बताया नहीं गया। आपको क्या लगता है भाई ये कौन सा नेम है, आखिर ये कौन सा रेसलर है wwe के अंदर जो कि कह रहा है कि मैं काम नहीं करूंगा सऊदी के साथ, डील डन होगी, मैं डन हो जाऊंगा wwe से, ये बात निकल के सामने आ रही है। तो मैं अपनी तरफ से कुछ भी गेसेस नहीं करना चाहूँगा, आप लोग अगर चाहो तो गेस करके बताओ आपके हिसाब से क्या लगता है कौन है ये बंदा जो कि नहीं काम करना चाहता है, कमेंट करके बताना। बाकी गाइस अगली स्टोरी है jay white को लेके। Jay White एनजेपीडब्ल्यू के टॉप टैलेंट जो कि एईडब्ल्यू के अंदर भी अपीयर हो चुके हैं, जिन्हें कि wwe के कई सारे फैंस wwe के अंदर देखना चाहते हैं, ये प्रोबेबली आपको wwe के अंदर देखने को मिल सकते हैं रॉयल रंबल में। करंटली जो jay white हैं उनके ऊपर नजरें हैं AEW All Elite Wrestling and world sorry वल्ला वल्ला एंटरटेनमेंट wwe की। अब ऐसे में भाई कौन साइन करेगा इनको, वो बड़ा सवाल है। बताया जा रहा है कि wwe ज़्यादा सीरियस दिख रही है jay white को साइन करने के लिए। ऐसे में wwe चाहती है कि jay white को ये लोग रॉयल रंबल के अंदर लेकर आएँ, उनकी स्पेशल एंट्री कराएं। एनजेपीडब्ल्यू से पहले एजे स्टाइल्स आ चुके हैं 2016 के रॉयल रंबल में एंड क्या कमाल के टैलेंट है वो सबको मालूम है। jay white भी कुछ उसी लेवल के हैं, उससे कम नहीं है। तो wwe Jay White को रॉयल रंबल के अंदर लाना चाहती है, एईडब्ल्यू भी लाना चाहती है अपनी कंपनी के अंदर, बट wwe का करंटली जो इंटरेस्ट है वो थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है jay white के अंदर एज कंपेयर टू AEW। तो प्रोबेबली आपको jay white कंपनी के अंदर देखने को मिलेंगे एंड अब तो शायद और मोटी डील के साथ देखने को मिलेंगे। अब तो भाई ब्लड मनी भी है साथ में, सो देखते हैं क्या होता है। फिलहाल ये कुछ अपडेट निकल के सामने आई है jay White and WWE के इंटरेस्ट को लेके। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी अगली स्टोरी की जो कि है ट्राइबल चीफ roman reigns को लेके।
Roman Reigns company अब जल्दी ही लीव कर देंगे, ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ इससे पहले वाली वीडियो में, wwe का फ्यूचर क्या होगा उस वाली वीडियो के अंदर। एंड रोमन सही में कंपनी लीव कर देंगे बहुत जल्द। वैसे भी रोमन जो है जाने ही वाले, तो हॉलीवुड माना ऐसा जा रहा था कि रॉक से हारने के बाद या फिर टाइटल रोमन जब भी हारेंगे, किसी से भी हारेंगे, उसके बाद ब्रेक लेंगे, उसके बाद बहुत ज़्यादा पार्ट टाइमर हो जाएंगे, देन रोमन हॉलीवुड के लिए चले जाएंगे, क्योंकि समय अब आ चुका है रोमन को हॉलीवुड में करियर अपना परस्यू करना है। एंड रोमन जाएंगे, ये चीज़ खुद रोमन टीज कर चुके हैं मल्टीपल टाइम्स लाइव इवेंट्स वगैरह में एंड अपनी इंस्टाग्राम लाइव वगैरह में। ऐसे में ROMAN Reigns का जाना अब और भी ज़्यादा श्योर हो चुका है। सऊदी के साथ डील हो चुकी है, रोमन उतने रेगुलर अब नहीं रहेंगे एंड टाइटल हारने के बाद रोमन जो है आपको शिफ्ट करते हुए दिखेंगे हॉलीवुड की तरफ काफ़ी अच्छे से, ये कुछ माना जा रहा है। ROMAN Reigns लीव करेंगे कंपनी पहले से ज़्यादा जल्दी। अगर पहले रोमन को 2025 में अगर परमानेंटली लीव करना था तो वो अब शायद 2024 में ही कर दें, क्योंकि अब वो पहले वाली wwe नहीं रहेगी, क्योंकि wwe देखो सिर्फ एक बिजनेस नहीं, वो एक इमोशन है रेसलर्स फैंस सबके लिए, तो वो समझ सकते हैं, जो समझने वाले लोग समझ जाएंगे भाई। रोमन जो हैं अब उतना ज़्यादा नहीं रहेंगे wwe के अंदर, पहले से तो अब कम ही है। बाकी गाइस बात करते हैं फाइनली goldberg के बारे में। देखो एक्चुअली नाम दिया है मैंने goldberg, लेकिन goldberg कहते कहते सबको हम लोग यहाँ पे लेने वाले हैं, लेने वाले हैं इन सेंस ऑफ कि goldberg के तौर पे goldberg के टाइप्स के जो सुपरस्टार्स हैं, लेजेंड्स, जिनको सऊदी अरेबिया के अंदर wwe चाहती है कि रेसल करे, उस टाइप के सुपरस्टार्स को हम लोग इस वाली अपडेट में काउंट करेंगे। तो goldberg और उनके जैसे ही और रेसलर्स जिन्हें कि wwe स्टार पावर समझती है सऊदी के लिए, ये सुपरस्टार्स आपको रिटर्न करते हुए दिखेंगे। अब जो है सऊदी गवर्नमेंट के हाथों में है wwe, तो वो अपनी ऑडियंस का सोचेंगे एंड उनकी ऑडियंस goldberg को ना देखना चाहिए, हो ही नहीं सकता। goldberg, मंसूर ऐसे टैलेंट्स आपको हैवी पुश में अब शायद देखने को मिलेंगे आने वाले टाइम के अंदर एंड goldberg फॉर श्योर वापस आने वाले हैं, ये बताया जा रहा है। चैंपियन भी बनेंगे अब तो goldberg भाई तो होगा ही होगा, क्योंकि उनका देखो क्या है, कंपनी प्राइवेट कर रहे हैं तो वो पहले अपनी ऑडियंस को प्रायोरिटी देंगे, सऊदी की जो जनता है उसको प्रायोरिटी देंगे कि हमारी ऑडियंस को ये चाहिए, हम ये करेंगे। बाकी दुनिया उनके लिए बात की बात हो गई है, हम लोग तो फिर भी इंडिया हो तो और बात की बात हो गई है, लेकिन बाकी अभी फ़िलहाल वो अपनी ऑडियंस को प्रायोरिटी देंगे, अपनी जनता को, एंड उनके हिसाब से चीज़ें बुक करेंगे। उनकी जनता क्या चाहती है, goldberg को देखना, goldberg को चैंप देखना, एंड यही फैक्ट है। इसलिए goldberg को बार बार चैंप बनाया गया था, इसीलिए goldberg जो है भाई सऊदी के अंदर फींड को हरा के चैंप बने भी थे। तो goldberg का चैंपियन बनना दूर नहीं है, ये मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी कहा था, अभी भी कह रहा हूँ। एंड इस वीडियो के लिए यही कुछ अपडेट्स थी। अपडेट्स तो वैसे पीछे बहुत है, लेकिन अब इन अपडेट्स के आगे उन पर कोई ध्यान नहीं देगा तो उनको कवर करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। फिलहाल इस सब वीडियो के लिए यही सारी अपडेट्स थी। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, फॉलो कर लेना मुझे इंस्टाग्राम ट्विटर पे अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो या फिर कुछ भी, तो ट्विटर पे आप मुझे टैग करके पूछ सकते हो एंड इंस्टाग्राम पे मैसेज करके। बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।